मान्निय विधायत रामप्रीत पाश्मान जी राजंगर से आपने तिरंगा यात्रा निकाला बहुत खुशी की बात है तिरंगा यात्रा निकालनी चाहिए अब कौन सा संकट इस देश के ऊपर खड़ा हो गया है छे साल में ये तो भाजपाईयों को ही पता होगा कल जो आपने भासा का मरियादा लांगा है कि जो जैश्री राम कहेगा वही इस देश में रहेगा तेरे बाप की जागीर है क्या ये देश ये क्या है ये क्या भासा का बोल रहा है कुछ समझ में आ रहा है मैं हिंदू हूँ मैंने दस कठा के अंदर दुरगा भवन बनाया है अठारा मूर्तियं लगवाई है लेकिन हमने आज तक कभी राजनितिक रोटी सेकने के लिए मंदिर का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि नेता के अंदर अपनी काबलियत होनी चाहिए हराम खोरो तुम्हारे अंदर क्या काबलियत है अस्सी से लेके अब तक राम मंदिर राम मंदिर राम मंदिर गाते फिर रहे हो भजन गाते फिर रहे हो क्यों नहीं अध्यादेश लाके राम मंदिर बनाने की पास किया पालियामेंट के अंदर तुम्हारा decision नहीं है ये सुप्रीम कोट का decision है और जिस बेक्ति को डुराने की कोशिस कर रहे हो तुम्हारे फरिस्ते के फरिस्ते भी इस देश से एक भी मुसलमान और एक भी दलिस समाज के लोगों को किसी को निकाल नहीं सकते हो इस बात को कान खोल के सुन लो ये हिंदू मुसल्मान की दाल रोटी सेकना बंद करो और एक चीज और कह रहा हूँ आज मैं राजनगर से बिधायक हो ना तो भारतिय मित्र पाटी तुम्हारे खिलाप राजनगर से कंडिडेट देगा तुम लड़ लेना जैस्री राम के नारे पे चुनाओ और हम लड़ेंगे विकास के नाम पे समाज में एक्ता के नाम पे तुम लड़ लेना नर्सी के नाम पे और मैं तो कहता हूँ खुले चैलेंज कर रहा हूँ तुम्हारे गुरू अमिश्शाह को और मोदी जी को के बिहार का चुनाओ एनर्सी के मुद्दे पे लड़ लो समझ में आ जाएगा जिस जाती से पासमान होना एनर्सी के मुद्दे पे जराप पासमान सही मत मान के देख लेना कितने मत तुमें मिलेंगे और तुम लोग से चलीतर सीखने की देश में किसी को जरूरत नहीं है किस करेक्टर के हो रामपीरित पासमान बढ़िया से जानता हूँ मैं और तुम्हारी पार्टी में किस-किस करेक्टर के भरी हुई है दूसरे के घरवाले को अपना घरवाला बना के उनसे करेक्टर साठी पिकट लेने की देशबासियों को ज़रूरत नहीं है और जो बेक्ती मोदी जी महिलाओं की बात करते हित की वो तो खुद अपनी घरवाली को छोड़ के भागा हुआ बेक्ती है वो क्या दूसरे को इंसाब देगा बलतकारी तुम्हारी पाटी में भरष्टाचारी तुम्हारे पाटी में दंगे तुम कराओ फसाद तुम कराओ देश द्रोही के देश तोड़ने वाली राजनितिक तुम करो और ठीकड़ा मरो विपक्च के उपर याद कर लो भासन तिरपुरा की जन सभा में अमिस साह जी का भासन याद है के हिंदुस्तान में जितने दंगे भड़केंगे उतना कमल खिलेगा तो दंगे भड़काने वाले भासन तुम देते हो अभी साहिन बात का देखा ना मैटर के हमारा ये परियोग है हिंदु मुसल्मान को लड़वाएंगे और परियोग साला में अपने भोट बैंक की राजनितिक करेंगे तो कितनी घटिया सोच में और कितनी घटिया पाटी के सदस हो तुम क्या हिंदुस्तान में एक भी भाजपा के नेता को खुली चुनौती दे रहा हूं करेगा मेरे से डिसकसन नर्सी पे खुले मंच पे खुली चुनौती दे रहा हूं देश की जनता को मूर्ख बनाये वोय हो हिंदु की बात करते हो उन्नैस लाग छे हजार छेसोच्छी आसट तिरपन आदिमियों की नागरिकता आसाम में समाप्त कर दी हिंदु हिंदु का ढोल पीटते हो और पंदरा लाग से ज्यादा हिंदुों की नागरिकता समाप्त कर दी शरम नहीं आता है और वो हिंदु है कौन जिस बिहार में हम लोग रहते हैं सबसे ज्यादा बिहार के आदमियों की नागरिकता गई है एनार सी एनार सी एनार सी पूरे देश को गुमराह करके बैठे हुए हो नागरिक्ता संसोधन कानून नागरिक्ता देने का तुमने कानून बनाये कि यह पहले से कानून देश के अंदर लागू है 1955 से कौन सा ऐसा तीर मार दिया है बिकास दर सारी चौपट कर दी पांच लाग 65,000 कमपनियों की मानता रद करके 6 करोड आदमियों को बेरोजगार बना दिया LIC को बेच के खा गए सभी चीज़ तो बेच के खा गए और तिरंगा यात्रा क्या है तिरंगा यात्रा तुमसे देश भगती सीखेगा क्या इस देश का नागरिक जब तुम्हारी सत्ता नहीं थी तब 90,000 सैनिकों के हत्यार पाकिस्तान में भुष के भारत की सैना ने गिरा सिलिंडर करवाया था भूल गये तुमने क्या कराया चुनाओ जीतने के लिए इस देश के सैना को मरबा दिये देश के गद्दारों और दूसरे को गद्दार कहते हो तुमसे बड़ा गद्दार इस देश में भाजपा वालों से बड़ा गद्दार इस देश को तोड़ने के लिए आरेसस संगठन एक आतंकी संगठन है फिर से कह रहा हूं मैं क्योंकि जब महात्मा गांधी की गोड से ने हत्या की थी तो उस टाइम के अंदर सरदार बल्लम भाई पटेल ने आतंकी संगठन कहके संगठन को बेन करने का काम किया था वो तो कहो के जवाहलाल नहरुजी ने इस संगठन के उपर रहम करके इसको पुना आज उसी का नतीजा वो लोग खुद भुगत रहे है तो ऐसी घटिया राजनितिक आप लोग करते हो तिरंगा यात्रा क्या है उसे क्या देश को मिलेगा क्या तिरंगा यात्रा निकालने के लिए देश की जनता ने तुमको चुनके भेजा था या तिरंगा यात्रा निकालके क्या देश का विकास हो जाएगा कितनी इंडेस्ट्रियां बिहार में लगवाई इस पे कभी डिस किया या कभी सदन के अंदर आवाज उठाई कि मूर्खों की एक टीम एकठी हो गई है और देश की जनता को गुमराह किये हो एक नफरत भरी राजनितिक करते हो जब हिंदू मुसल्मान को इसी मुल्क में रहना है तो फिर ऐसी नफरत की राजनितिक क्यों पैदा करते हो मैं फिर से कह रहा हूँ NRC के मुद्दे पे CAA के मुद्दे पे और NPR के मुद्दे पे 2020 का चुनाओ लड़के देख लो बिहार में एक दो सीट मिल जाएगा कहीं वो भी उन काष्टों का फोर्वार्ट का बाकी बैकवार्ड आपको दलित महा दलित कोई भोट नहीं देने जा आए इस बार यही कड़वी सच्चाई है क्योंकि घुम्राह आप जादा दिन तक नहीं कर सकते किसी बेक्ती को जो जैश्री राम बोलेगा वो इस देश में रहेगा मैं तो नहीं बोलूँगा तेरे कहने से उखाड़ ले वही क्या उखाड़ना चाहता क्योंकि तुम्हा कि कोई भासा की मर्यादा नहीं है तेरे बाप के बाप से बाप से भी अगर मैं भगाने की दम है ना तो धनेश्वर्म है तो तुरे को बोल रहा है कि भगा के दिखा दे मुझे देश से समझ गया राम प्रित पासमान सुरक्षित सीट नहीं होता ना राजनेगर तो मैं आता चुनाओ लड़ने जरा देखता तेरे जैसरी राम से कितना तेरे को मत मिलता है और कितना हमें मिलता है निस्नल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निस्नल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्नल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख